हाथरस नगरपालिका की अंदेखी और उदासिंता के चलते वाड नमबर 23 और 26 के लोग गंदगी के साथ पानी की समस्या से जूज रहे हैं ना तो लोगों को पीने के लिए पानी ही मिल पा रहा है और ना ही गंदगी की समस्या से निजात स्थानिय लोगों का आरोप है कि लगातार शिकायते करने के बाद भी नगरपालिका की अधिकारी सुनने को तयार नहीं है आपको बता दे हाथ रस नगरपालिका शेतर के वार नमबर 23 और 26 के लोग पिछले काफी समय से गंदगी पानी और पीने के पानी की समस्या से जूज रहे हैं गाउं सुरंगबुरा और नयाबांस के इन लोगों को एक तरफ तो पीने के पानी के लिए जद्धो जहत करनी पड़ती है दूसरी तरफ इन दोनों गाउं के लोगों को गंदगी की समस्या से भी जूज ना पड़ रहा है स्थानिय लोगों का आरोप है कि पानी और गंदगी की समस्या को लेकर कई बार नगरपालिका के अधिकारियों को लिखित में शिकायत दी गई है लेकिन आज तक उनके शिकायत का नस्तारा नहीं हुआ है सिरुसा के आए वी एक बार हमने बता हूँ आए खांश को स्था फानिया पड़ियों को सुमणॡ़ ओए खांगी क्यांक आए और गंदगी की बहुत रहती है ले नाम मनोशिव दे श्रिराम झौक कहाँ पढ़ता है अब यह जा नामा कि समस्या देखो घंद्धी विया पानी भी समस्या है पानी की समस्या जादा है नल खराब है कहीं ना पड़ी वहीं तो यह अप्लाई करिए सुनती नहीं सब लग रहे ना बनबादों कचू जानबर आपके ना पर जानबर आपके ना पर गईया और बिजार थूब लड़ते हैं सामको हमारी लेडी आधा घास फूंच लेकर एक लेडी अम्मा से नकाल के लाएप आमाद दबोच दी आपका जानबर यह सवास उनका कई है वहीं नहीं सुनता हमारे बाद को रिकॉर्ड भी हैं उनके चुप चुप सुनके चले आदे तोड़ों बहुत काम करा इसी चले चल एक का नामे चन्नन, एक का नामे चुप लेड़ों मा नाम बताऊंके जो स्रद्द गुमारी है वह सवासद है उसका पती है चन्नन